reiki healing के बारे में हम में से कई लोगों ने सुना होगा कि हम energy healing होती है, क्रिस्टल से हीलिंग होती है, अपनी बॉडी को हील कर सकते हैं, डिजीज़ बीमारियां सही हो जाती हैं, फॉरेन कंट्री से एक साइंस आई है, तो इसके बारे में आज बात करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kundali and jyotish. I am Acharya Komal Goyal and let's talk about this कि रेकी हीलिंग आई कहाँ से, किसने लिखी, किसने पढ़ी। दरअसल रेकी हीलिंग की जब भी बात होती है तो सबसे पहले माइंड में एक ही नाम आता है, डॉक्टर मिकाओ उसुई। डॉक्टर मिकाओ उसुई जो जापानीज़ डॉक्टर थे, उन्होंने रेकी हीलिंग के बारे में पढ़ा और इसको स्प्रेड किया। पर इसकी स्टार्टिंग एक्चुअल में इंडिया में ही हुई थी। इंडिया में महात्मा बुद्ध कई हज़ारों साल पहले उन्होंने जब अपना अध्ययन, जब अपनी स्टडीज़ करी तो उन्होंने पढ़ा कि कई ग्रंथों में इतनी इतनी साइंस छिपी है और उन्होंने देखा अथर्ववेद में reiki healing, energy healing, reiki भी नहीं energy healing के बारे में मेंशन है कि हम हमारी बॉडी में एनर्जी है, सभी की बॉडी में ऐसी एनर्जी है जो यूनिवर्स के साथ कोरिलेट करती है और हम अपनी ही एनर्जी से अपने आप को, अपनी बॉडी की डिजीज़ को सही कर सकते हैं, एक दूसरे को भी सही कर सकते हैं। उन्होंने इस बारे में पढ़ा, समझा, प्रैक्टिस करी और उसके बाद अपने फॉलोअर्स को सिखाया। उनका पर्पस ये था कि जंगलों में जो साधु, जो मॉन्क्स, सेंट्स घूमते हैं, मॉन्क्स, तो वो लोग अपनी प्रॉब्लम्स को energy healing के थ्रू सही कर सकें, वो इस चीज़ का यूज़ कर पाएँ, इसका फ़ायदा उठा पाएँ। इस पर्पस से उन्होंने इन सबको सिखाया और यही एजुकेशन, यही विद्या एक कंट्री से दूसरी कंट्री, जब वो लोग इंडिया से तिब्बत, तिब्बत से चाइना घूमे तो सब जगह उन्होंने इसको स्प्रेड करा और सबके साथ इसको बांटा। इसी तरह से ये स्टडीज़ पहुंची जापान, और जापान में डॉक्टर मिकाओ उसुई जो एक डॉक्टर थे, उन्होंने इस बारे में जब जाना, रिसर्च करी, तब उन्होंने देखा कि इस चीज़ के लिटरली बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, एनर्जी से हम अपने आप को हील कर सकते हैं। तब उन्होंने 1922 में ट्रस्ट बनाई और इसको बहुत अच्छे तरीके से स्प्रेड करा और लोगों का इलाज करना शुरू किया। इस वजह से आज हमारे पास जब ये चीज़ लौट कर आती है रेकी हीलिंग की फॉर्म में, जापानीज स्टडी की फॉर्म में, तो हम ये समझते हैं कि ये शायद कहीं और से आई है। तो इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के बारे में बात करने के लिए या उस बारे में जानने के लिए डू मेंशन इन कमेंट्स कि आपके दिमाग में कोई बात है जिसको आप क्लैरिफिकेशन चाहते हैं, तो I will make a video over this.